आज आपके साथ मिलकर एक बात कहना चाहता हूं सिंपल बात है आयरवेद और किट्स आयरवेद और बच्चे आयरवेद में सबसे बड़ा मित या आप कहें तो पूरे जहां में सबसे ज़ादा जो लोगों को पता नहीं है वो है आयरवेद में बच्चों के लिए क्या चीज़ है या कहें तो बहुत सामाने भाष्चा में हाओ आयरवेद और किट्स आर रिलेट विद इच अधर तो इन दिस टॉपिक और वी कैंसे इन दिस कम्यूनिकेशन बट्विन यू और मीं हम लोग बात करेंगे आयरवेद और किट्स की बच्चों और आयरवेद की आयरवेद अगर देखा जाये तो इस साइंस ओफ लाइ होते हैं और जब तक हम मृत्यू को प्रात्त होते हैं या मरते हैं उस समय तक आयरवेद हमारे साथ ही चलता है तो क्यों ना हम बच्चों की अवस्ता या 16 साल से कम एश ग्रुप में आयरवेद कैसे यूटलाइज करना है उसे जाने बच्चा जब पैदा होता है तो उस टा या आयरवेद क्लासिक्स में 16 तरीके के संसकार बता दिये गए 16 संसकार उसमें से सबसे ज़ादा इंपॉर्टेंट्ट जो कि हर महिने यूज होता है वो होता है स्वर्ण प्राशन Swern का मतलब होता है Gold और Prashan का मतलब होता है उसे खिलाना Swern इतमें बात करी जाए तो सबसे जादा immunity या Immuno Booster Immunity को Boost करने वाला Content है Swern यानि कि Sun इसकी ऐसे भस्म बनाई जाती है जो कि पानी के उपर तैर सकती है जेनरली गोल्ड पानी के नीचे तैर के नीचे पहुंच जाना चाहिए ग्रैविटी का लेकिन बस में उसे उपर रखती है इसका मतलब उसे और ज़्यादा पोटेंट और और ज़्यादा इम्मुनो बूस्टर बनाती है उसी स्वन्ड को साथ में हनी के मिला दिया जाए तो इम्मुनिटी को और ज़्यादा मूग कर सकता है ज़्यादा बढ़ा सकता है एक साल से बच्चे को अगर 16 साल तक हर मेने स्वन्ड प्राशन दिया जाए या हर मेने के पुश्य नक्षत्र ऐसा एक टाइम पीरियड आता है जब इम्मुनिटी को और जादा बूस्ट किया जाए तो उसे कहते हैं स्वन्ड प्राशन जो कि आयलवेग का एक यूनिक कॉंसे है जो कि बच्चों की इम्मुनिटी में बहुत अच्छा काम करता है जाहतर हम देखते हैं कि बच्चे जाहतर बिमार होते हैं उनकी इम्मुनिटी लॉस होती है बहुत सारे टीके करण बहुत modern science ने यूस करें लेकिन स्वन्ड प्राशन एक ऐसा टीका करण है जो कि हर मैने पुष नक्षत्र में देके बच्चे की इम्मुनिटी को सारे डिजीज से उसे क्योर किया जा सकता है वाट वीकें से इम्मुन बूस्टर सप्लिमेंट फॉर्ट चेल चाइल फ्रॉम दे एज ऑफ वन तो दे एज ऑफ 16 एक साल से बच्चे लेके 116 साल के बच्चे तक इसक ति उनके traditional, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना नहीं होता, उनको कब कैसा react करना है और कब कैसी situation में कैसे deal करना है यह भी आएवएद में तो जब बच्चा 6 मार का होता है यानि कि 6 मन तो जो उसकी एज होती है उसके पहले तक बिल्कुल भी उसे मदर मिलके अलावा कुछ भी नहीं देना है 6 मैने पर आने पर उसे हलके पतले फूट्स देने शुरू करने है बारा मैंने यानि की एक साल का हो जाने पर उसे प्रॉपरली अनाद यानि की अन देना शुरू कर लेना है ये चीजें ही संसकार क्यालाती है आईवेट के इससे इम्यूनिटी के साथ साथ में जेनरल ग्रोथ एंड डेवलब्मेंट आफ़ चाइड सबसे अच्छे लेवल पर होता है आज हम सुनते हैं कि दादा नाना नानी ये सब कहते हैं कि हमारे जमाने में जो चीजें खाने को मिलती थी वो आज नहीं मिलती लेकिन वो सारी चीजें अभी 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 लेवल हैं बस ये है कि उसकी कॉलिटी उतनी अच्छी नहीं लेकिन अगर उसे संसकार के फॉर्म में या फिर कब क्या चीजें लेनी है वैसा अगर हम उसे मॉडिफाई करें तो इससे हम अपने बच्चों की इम्मिनिटी सोला साल तक बहुत अच्छे डिवल तक पहुंचा सकते हैं जिससे वो एक हल्दी नेशन बनाएंगे और सोसाइटी को जादा अच्छी हेल्थ मिल पाई बेसिकली कॉंसेट यही है अभीत का स्वस्तस्य स्वास्तरक्षणम आतुरस्यविकार प्रश्मिनमच्छा और भी आईवेविक के जनकारियों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल धर्माइब प्रश्मिनमच्छा